Good morning. Myself MINESH SHARMA, hailing from a remote village of Bhaderwah, district Doda. Currently, I am working as a junior assistant in Anti-Corruption Bureau. आप सबके मन में एक ही क्वेश्चन होगा कि गवर्नमेंट जॉब कैसे निकालें, क्या कुछ करके हम गवर्नमेंट जॉब पाएँ। ये क्वेश्चन का आंसर देने से पहले, इस क्वेश्चन का आंसर देने से पहले मैं आपको अपनी एक स्टोरी, एक जर्नी में बताता हूँ कि मैंने कैसे कैसे खुद किया, कैसे मैंने स्टडी की, कहाँ से मैंने स्कूलिंग की। मेरी स्कूलिंग बेसिकली भद्रवाह से ही हुई है। उसके बाद मैंने, अ, 2018 में, अ, वाई सी टी से बीटेक की हुई है। मैं आपको एक स्टोरी, अपनी जर्नी बताता हूँ, स्टोरी बताता हूँ कि एक टाइम पे मैं अपने फादर के साथ अपना रिपोर्ट, रिपोर्ट कार्ड ले, लेने गया था। 11th का रिपोर्ट कार्ड था, 11th का रिपोर्ट कार्ड लेने गया था। तो वहाँ पे जब मैं पहुँचा तो मेरे क्लास टीचर ने मेरे पापा को रिपोर्ट, रिपोर्ट कार्ड थमाया। तो वहाँ से मेरे को पता चला कि मैं केमिस्ट्री में एक मार्क्स से फेल हूँ, इलेवेंथ में केमिस्ट्री में एक मार्क्स से फेल हूँ। तो लिटरली मैंने अपने फादर के आंस-, आँखों में आँसू देखे उस दिन। और मेरे क्लास टीचर ने ये बोला कि जो बच्चा, उसके बाद मेरी इंप्रूवमेंट थी, और मेरे क्लास टीचर ने ये बोला कि जो बच्चा इलेवेंथ ग्यारह बारह महीने में नहीं पास कर सकता वो एक डेढ़ महीने में क्या कर लेगा। उस टाइम पे मैं सीरियस हो गया। वो एक पॉइंट था जहाँ पे मैं सीरियस हो गया। और मैंने क्या किया, मैंने एक महीने में ही खूब सारा स्टडी करके एक महीने में ही, अ, केमिस्ट्री पास की, और पास भी अच्छे मार्क्स से की, और क्लास का केमिस्ट्री में टॉपर रहा। उसके बाद मेरी ट्वेल्थ हुई। ट्वेल्थ के बाद मैंने जब, अ, इंजीनियरिंग ज्वाइन की तो मेरे इलेवंथ और ट्वेल्थ में वीक कंसेप्ट्स के कारण मेरी इंजीनियरिंग में भी बैक सप्ली आना स्टार्ट हो गई। हर सेमेस्टर में एक एक सप्ली। एक्चुअली जब सिक्स सेमेस्टर में पहुँचा मैं तो मेरी तेरह सप्ली इकट्ठी हो चुकी थी। फिर मेरा कम बैक सेमेस्टर स्टार्ट हुआ, सेवन सेमेस्टर। सेवन सेमेस्टर मैंने, अब मेरा फर्स्ट सेमेस्टर था जो वो ऑल क्लियर, ऑल क्लियर हुआ। सेवन्थ सेमेस्टर जो पहली बार ऑल क्लियर हुआ। और जो मेरी सप्लियाँ थी वो सारी मैंने बन, सारी मैंने वो करके पास कर ली, लगभग सारी होगी, एक दो रह, रहती थी। उसके बाद जैसे मेरी 2018 में बीटेक हुई, उसके बाद मैंने कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करना स्टार्ट कर दिया। मैंने कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी जेई से स्टार्ट की, जेई के एग्जाम से स्टार्ट की। तो जेई के एग्जाम के लिए मैं अभय सर के पास आया और मैंने अभय सर की गाइडेंस में जेई की तैयारी स्टार्ट की। जब मैंने अभय सर से तैयारी स्टार्ट की, पढ़ना स्टार्ट किया, तो मेरे को लगा कि जो मेरे कंसेप्ट्स कॉलेज टाइम पे थे वो बहुत ज़्यादा वीक थे। फिर मैंने मॉक्स दिए, वो, अ, तैयारी अच्छी, और उस टाइम पे मेरी तैयारी काफ़ी अच्छी चल रही थी। और जो मेरी एक दो सप्ली बची हुई थी वो भी क्लियर हो गई, वो भी अभय, अभय सर ने पास करवा दी। उसके बाद जेई की तैयारी अच्छे से जा रही थी, लेकिन जेई की कोई पोस्ट नहीं आ रही थी। तो फिर मैंने जो अपनी जर्नी थी वो शिफ्ट की नॉन टेक की ओर। एक्चुअली हम इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स जैसे टेक्निकल इंजीनियरिंग वाले को बोलते हैं, और नॉन टेक आया जो बाकी सारे पेपर जो से बाकी जिसमें जीएस वगैरह आती है, ठीक है।
उसके बाद फिर जब मैंने स्विच किया तो फ़र्स्ट पेपर मेरा था पंचायत अकाउंट असिस्टेंट का। फ़र्स्ट पेपर मैंने वो दिया, उसमें मैंने बिना विदाउट स्टडी ओनली शायद दो या तीन दिन पढ़ के मैंने पंचायत का एग्ज़ाम लिखा और अच्छे मार्क्स, अच्छे नहीं कह सकते मतलब नॉर्मल मार्क्स, एवरेज मार्क्स आए, तो उससे मैं थोड़ा मोटिवेटेड फील हुआ। उसके बाद मैंने S S C G D मतलब जब जैसे ही मेरे पंचायत का एग्ज़ाम दिया तो मैंने सारे ही फॉर्म फिल करना स्टार्ट कर दिए जो जिस इसमें एलिजिबल था मेरा। तो मेरा सब सबसे पहला पेपर पास हुआ वो था S S C G D. S S C G D मेरा फ़र्स्ट पेपर पास हुआ। इसके बाद S S C G D में फ़िज़िकल आता और किसी कारण मैं फ़िज़िकल नहीं दे पाया तो इसको ज्वाइन नहीं कर पाया। उसके बाद मेरा दूसरा पेपर पास हुआ, दूसरा हुआ पोस्ट ऑफ़िस का, पोस्ट ऑफ़िस का दूसरा पेपर हुआ। उसके बाद जैसे ही लॉकडाउन आया और मैंने अपनी प्रिपरेशन को और बूस्टअप किया, स्टार्ट किया, उसके बाद मैंने लगातार पाँच सात एग्ज़ाम क्रैक किए। और ऐसा नहीं कि मैंने पाँच सात एग्ज़ाम पास किए हैं, लेकिन उससे ज़्यादा ही मैंने फेल हो चुका हूँ एग्ज़ाम में, उससे ज़्यादा फेल हो चुका हूँ, चाहे एक मार्क्स से, दो मार्क्स से, किसी में डीवी हुई है, किसी में नहीं हुई है, तो वो मैं पास हो ठीक, किसी में फेल किसी में पास, ठीक है। उसके बाद आपके जब अब मैं आता हूँ आपके वापस क्वेश्चन पे उसके कि गवर्नमेंट जॉब को कैसे निकालें और कैसे। मैंने भी बहुत सारे एग्ज़ाम दिए हैं और बहुत सारे पास किए हुए हैं, लेकिन मैंने कभी भी बारह से चौदह घंटे पढ़ाई नहीं की और ना ही मैंने कभी अपना टाइम टेबल बनाया हुआ। जब गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी करने से पहले मैं आपको कुछ मिथ्स होते हैं, वो मिथ्स आपको हटाने हैं कि ये मिथ्स है। सबसे पहला मिथ होता है कि बारह से चौदह घंटे पढ़ाई करना। एक्चुअली अगर आप बारह से चौदह घंटे की जगह दो से चार घंटे पढ़ाई कर रहे हो, लेकिन सटीक पढ़ाई कर रहे हो, मतलब अच्छी पढ़ाई कर रहे हो, तो वही दो से चार घंटे अच्छे हैं। एक दूसरा मिथ है आपके लिए कि एक्स्ट्रा स्टडी करना, लेकिन एक्स्ट्रा भी स्टडी नहीं करनी, आपने लिमिटेड करनी है, लिमिटेड रिसोर्स रखने हैं, जो चीज़ एक बार पढ़ोगे उसको बार बार पढ़ना है। एक सही गाइडेंस होनी चाहिए, सही स्ट्रेटजी होनी चाहिए और सही स्टडी मटेरियल होना चाहिए, मतलब सोर्स सही होना चाहिए, उसके बाद आपका एग्जाम क्रैक हो सकता है, ठीक है। अब मैं अपने सोर्सेज बताऊँगा कि किन किन सोर्सेज मैंने पढ़ाई की है और किन किन सोर्स में मैंने पढ़ा हुआ है, ठीक। एक्चुअली जब SSB के एग्जाम देने जाते हैं हम, तो हर एक एग्जाम में सिलेबस लगभग सेम है। उनमें पाँच कंपोनेंट्स, जैसे फर्स्ट आता है मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, कंप्यूटर और जीएस। जीएस एक्चुअली जीएस नहीं, GS with general with reference to J and K GK, ठीक है, जीके जे एंड के, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसकी बात करता हूँ, GS with reference to जे एंड के। इसमें कंपोनेंट्स आते हैं। फर्स्ट, पहला कंपोनेंट आता है जीएस। जीएस मतलब history, polity, environment, economy, geography etcetera. इनके लिए मैंने रेफर किया एनसीईआरटीज। एनसीईआरटीज एक बेस है, एक स्टूडेंट की बेस है। जैसे हम इंजीनियरिंग से नॉन टेक की ओर शिफ्ट हुए तो ये मेरे लिए बेस थी, क्योंकि मैंने बेसिक पढ़ना था तो मैंने इधर से स्टडी की। इस बेसिक के अलावा एनसीईआरटी सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक पढ़ी मैंने। उसके बाद एनसीईआरटी के बाद अगर आप कोई रेफर करना चाहते, मैंने जैसे रेफर किया, मैंने लूसेंट की बुक, साथ में अरिहंत की आती है मनोहर पांडे, पांडे, अरिहंत की मनोहर पांडे, ये मैंने जीएस के लिए रेफर की। उसके बाद आता जीएस जे एंड के वाला। जे एंड के के लिए मैंने, जे एंड के के लिए मैंने एक्चुअली जो जेके बोस की बुक्स होती हैं, जेके बोस की जो बुक्स के एंड एंड चैप्टर, एक चैप्टर, एक बुक में एक चैप्टर, जैसे सिक्स्थ की आप हिस्ट्री लोगे, हिस्ट्री का एक चैप्टर लास्ट वाला, उसमें सिर्फ जे एंड के का दिया हुआ, तो आपने वही करना है। अगर नहीं आप कुछ और भी कर सकते हो, लेकिन जैसे मैंने किया, मैं अपना बता रहा हूँ मैंने क्या क्या सोर्सेज किए। तो जे एंड के के जेके बोस के एंड चैप्टर्स, उसके बाद कुछ स्टैंडर्ड बुक ले सकते हैं, जैसे जहूर अहमद आती है, विजन की आती है, और, और भी आती है, जैसे, अ, अरिहंत की भी आती है इसमें। तो आप अपने हिसाब से जो आपको रेलिवेंट लगती है आप वो ले सकते हो, ठीक है। उसके बाद जीएस में ही एक पार्ट आता करंट का, करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स के लिए मैंने डेली न्यूज़पेपर रीड किया। डेली न्यूज़पेपर पढ़ने से आपका खाली करंट नहीं होगा, करंट के साथ साथ इंग्लिश भी आपकी अच्छी हो जाएगी। इंग्लिश में वोकैब आपका बहुत अच्छा हो जाएगा, रीडिंग कंप्रीहेंशन भी बढ़ेगी आपकी। और मैंने करंट अफेयर्स में न्यूज़पेपर और साथ साथ में अड्डा टू फोर सेवन की मंथली मैगजीन आती है, अड्डा टू फोर सेवन की मंथली मैगजीन आती है, तो वो भी मैंने रेफर की थी। उसके बाद आता है दूसरा पोर्शन सिलेबस का, वो आता है मैथ्स। मैथ्स, मैथ्स के लिए मैंने रेफर किया आर एस अग्रवाल की बुक और अरिहंत की बुक। एक्चुअली मैथ्स प्रैक्टिस भी होता है, जितनी आप मैथ्स में प्रैक्टिस करोगे उतना मैथ्स आपका स्ट्रॉन्ग होगा। मैथ्स अगर आप एक घंटे मैथ्स पढ़ते हो, मतलब मान लो आपने आज कोई टॉपिक पढ़ा टाइम एंड वर्क का, एक घंटे में ये कवर हो जाएगा। इसको टाइम एक घंटा लगेगा, लेकिन आपको इसकी प्रैक्टिस दस घंटे करनी पड़ेगी, तब जाके मैथ आपका स्ट्रांग होगा। रीजनिंग में भी सेम है। रीजनिंग मैथ्स में मैंने आर एस अग्रवाल एंड अरिहंत की बुक रेफर की। रीजनिंग में भी सेम आर एस अग्रवाल की बुक आती है। एक्चुअली मैथ्स और रीजनिंग मेरा सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट थे। जितने भी एग्जाम्स हुए हैं अभी तक, मेरे मैथ्स और रीजनिंग में फुल में से फुल मार्क्स थे। मान लो जैसे जूनियर स्टैंड में ट्वेंटी के थे मैथ्स और रीजनिंग, तो ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी होते थे मेरे। किसी में फोर्टी के हैं दोनों, तो मेरे फोर्टी आउट ऑफ फोर्टी होते थे। तो मैथ्स और रीजनिंग की वजह से ही मैं आज यहाँ पे हूँ। मतलब मैथ्स और रीजनिंग काफी हेल्प करता है। एक्चुअली होता क्या कि जीएस बहुत ज्यादा वास्ट है, करंट करंट अफेयर्स बहुत ज्यादा वास्ट है। अगर आप मैथ्स और रीजनिंग सॉल्व कर रहे हो क्वेश्चन उधर, तो वो क्वेश्चन कभी गलत नहीं हो सकता। मतलब करंट अफेयर्स का गलत हो सकता है, लेकिन मैथ्स और रीजनिंग का कभी गलत नहीं होगा क्वेश्चन। उसके बाद तीसरा, अब चौथा आता है कंप्यूटर। कंप्यूटर के लिए लूसेंट की बुक पढ़ी मैंने, और ये अरिहंत की आती है छोटी, अरिहंत की बिल्कुल बेसिक पतली सी बुक है। एक्चुअली कंप्यूटर पढ़ने का एक तरीका होता है। कंप्यूटर पढ़ने का तरीका क्या है, मान लो आप एम एस वर्ड पढ़ रहे हो कंप्यूटर में, एम एस एक्सेल पढ़ रहे हो, तो हर किसी के पास लैपटॉप है, जैसे आपके पास भी लैपटॉप है, आपके पास भी लैपटॉप होगा घर पे, तो आपने लैपटॉप खोलना, मान लो आपने एम एस वर्ड खोला, तो एम एस वर्ड में सबसे पहले आपने वर्ड देखना कैसा होता है, उसके बाद उसके टैब्स देखने, जैसे होम टैब है, व्यू टैब है, वो सब देखना। उसके बाद शॉर्टकट्स होते हैं। शॉर्टकट्स मान लो जैसे आप कोई भी कंट्रोल एक्स कर रहे हो, कट कर रहे हो, कंट्रोल we कर रहे हो, पेस्ट कर रहे हो, तो आपको चेक करना है वो कैसे हो रहा है, कैसे हो रहा है। तो उससे क्या होगा कि आपको और ज़्यादा नॉलेज आ जाए उस चीज़ का, आपको एक्चुअली उस पर इंप्लीमेंट करना, कंप्यूटर में इंप्लीमेंट करो चीज़ तो आपको ज़्यादा समझ आएगी। उसके बाद पांचवा पोर्शन होता है इंग्लिश का। इंग्लिश, इंग्लिश में आपने क्या करना है, इंग्लिश में सबसे पहले तो मैंने जैसे बोला था करंट अफेयर्स न्यूज़पेपर करोगे, उससे आपकी इंग्लिश बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होगी। और इंग्लिश में आपको क्या करना है कि एक एस बी बख्शी की बुक पढ़ी मैंने, वो आती बुक्स, मैंने भी यही रेफर की, आप भी यही कर सकते हो। तो ये जो बुक है ये काफ़ी हेल्पफुल है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, चाहे आप किसी भी इंग्लिश का कोई भी इंग्लिश, किसी भी एग्जाम में इंग्लिश आ रही है तो उसमें ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। अच्छा, ये थे मेरे सोर्सेस, ये मेरे सोर्सेस थे। अब मैं आपको कुछ टिप्स देना चाहूँगा कि कैसे कैसे हम आगे तैयारी करेंगे और कैसे कैसे हम क्रैक करेंगे एग्जाम। टिप्स सबसे पहले आपको क्या करना है कि सिलेबस आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि सिलेबस में क्या क्या चीज़ें आ रही है, एग्जामर क्या पूछना चाह रहा है, क्या पैटर्न है एग्जाम का। पैटर्न के मतलब कि आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी देखने साथ साथ में कि प्रीवियस ईयर में कैसे कैसा आ रहा है, ठीक है। उसके बाद आपको क्वालिटी चूज करनी है क्वांटिटी के हिसाब, मतलब over we have to choose quality over quantity. मतलब आपको क्या करना है कि आपको अपने सोर्सेस लिमिटेड रखने हैं, सोर्सेस आपको लिमिटेड रखने हैं और उनको बार बार रिवाइज करते जाना, अच्छे से रिवाइज करना। जितना आप रिवाइज करोगे उतना ज़्यादा आप मास्टर बनोगे, ठीक है। उसके बाद और एक टिप दूं, दूंगा मैं कि आपको मॉक टेस्ट लगाने हैं, मॉक टेस्ट लगाने हैं। और मॉक टेस्ट एक ऐसी टिप है कि आप उस, अगर आप उसको इंप्लीमेंट करोगे तो आप मास्टर बनोगे। आपको क्या करना है कि मॉक टेस्ट, मान लो कि आपका एडमिट कार्ड आने वाला है, हफ्ते दस दिन बीस दिन में एडमिट कार्ड आ, आ रहा है, तो आपको करना है, आपका उस पर टाइम नोटेड होता है। और एक्चुअली तो सबको पता है कि मेरा एग्जाम इस टाइम पे, मान लो आपका एग्जाम बारह से दो बजे, बारह से दो बजे, बारह से दो बजे एग्जाम है, तो आपको क्या करना, डेली मॉक इसी टाइम पे देना है, क्योंकि आपका माइंड उस टाइम को अडॉप्ट करेगा। आप कभी भी अंडर परफॉर्म नहीं करोगे, आप हमेशा ओवर परफॉर्म करोगे। एक्चुअली अगर ओवर परफॉर्म नहीं करते हो, लेकिन अंडर परफॉर्म, अंडर परफॉर्म कभी भी नहीं करोगे अगर मॉक लगाते हो। और मॉक क्या करना है, मॉक डेली की डेली लगाना है, डेली बेसिस लगाना, टॉपिक वाइज। मान लो अगर जैसे आज टाइम वर्क किया तो उसके मॉक लगा लिए, कुछ भी किया तो उसके मॉक लगा लिए, ठीक है। उसके बाद टाइम टेबल, एक्चुअली मैंने आपको अब पहले बताया कि मैंने कभी टाइम टेबल नहीं बनाया, लेकिन अगर आप टाइम टेबल बनाना चाहते हो तो उसका एक तरीका होता है। कैसे बनाओगे आप? जैसे आप कुछ बच्चे क्या करते हैं, इंग्लिश पढ़नी मैंने दो घंटे, मैथ्स पढ़ना मैंने तीन घंटे, उसके बाद कंप्यूटर पढ़ रहा हूँ मैं दो घंटे, ऐसे ऐसे टाइम टेबल बनाते हैं। ये एक्चुअली में अगर आप इस टाइम टेबल को लगा रहे हो, पेस्ट कर रहे हो दीवार पे, तो ये मतलब यूजलेस है, बाद में दो चार दिन में इसको फेंक दोगे आप, फाड़ दोगे। लेकिन अगर टाइम टेबल इस हिसाब से बना रहे हो, मान लो जैसे आज क्या है, चौदह तारीख है, चौदह डेट है, तो आपने फोर्टीन, मान लो फोर्टीन लिख दिया, फोर्टीन जैन है आज, तो आपने क्या करना, आज मेरा क्या टारगेट, टॉपिक वाइज आपने टाइम टेबल बनाना। टॉपिक वाइज कैसे, मान लो जैसे आज आपने मैथ्स का टॉपिक, सब टॉपिक लिया परसेंटेज, उसके बाद कंप्यूटर का लिया एम एस वर्ड, आपने टारगेट वाइज सब टॉपिक ये मैंने अचीव करना, चाहे टाइम जितना लगे, मतलब आपने परसेंटेज करनी है तो करनी है, आज जितना भी टाइम लगेगा तो इस, इसमें करनी है, ठीक है। उसके बाद एक मैं बोनस टिप देना चाहूंगा आपको। बोनस टिप मेरी ये है कि आपको अपने स्किल्स बढ़ाते रहना। स्किल्स, जैसे मैंने अपने स्किल्स बढ़ाए, पहले मैंने अपनी टाइपिंग बढ़ाई, टाइपिंग एक्चुअली जब मैं टाइपिंग स्टार्ट की थी तो 10-20 वर्ड्स पर मिनट्स थी। उसके बाद जब मैंने टाइपिंग की प्रैक्टिस की 20 दिन, 25 दिन, 30 दिन, तो मेरी 60 वर्ड्स पर मिनट आई टाइपिंग। और ये टाइपिंग, इसका मेरे को फ़ायदा हुआ जूनियर असिस्टेंट में, इसका फ़ायदा हुआ मेरे को जूनियर असिस्टेंट में, मैं क्योंकि जूनियर असिस्टेंट में टाइपिंग पास करनी होती है। दूसरे मैंने अपने स्किल बढ़ाए उर्दू के, मैंने उर्दू लर्न किया और उर्दू का फ़ायदा हुआ मेरे को इलेक्शन असिस्टेंट में। तीसरे स्किल्स तीसरा स्किल बढ़ाया मैंने रनिंग का, मैंने रनिंग की और रनिंग का फ़ायदा हुआ मेरे को एसआई में। आपको डेली बेसिस पे अपने स्किल्स बढ़ाने, चाहे रनिंग करो, खे, खेलो, कुछ भी कर सकते हो आप अपने स्किल्स बढ़ाने। और इसके बाद एक और स्किल आप कर सकते हो कि आप अपनी कैलकुलेशन एबिलिटी बढ़ाओ। कैलकुलेशन एबिलिटी मतलब आप माइंड में अपने प्लस माइनस जो डिवाइड फाइड जो भी कर रहे हो, उससे क्या होगा, आपको रीजनिंग मैथ्स में हेल्प मिलेगी। वोकैब कर सकते हो डेली आप, अपने स्किल्स इंप्रूव करने हैं, ठीक है। उसके बाद लास्ट में मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि अगर आप, आपके पास सही गाइडेंस है, सही स्ट्रेटजी है, सही स्टडी मटेरियल है, तो आप कोई भी एग्जाम क्रैक कर सकते हो। और मैं आपको एक और चीज़ बताऊंगा कि आने वाले टाइम में एनटी की पोस्ट आ रही है, फा का एग्जाम है, उसके बाद फाइनेंस एसआई का है, फाइनेंस इंस्पेक्टर का एग्जाम है और पटवारी की पोस्ट आने वाली है। आप लगे रहो, मेहनत करते रहो, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। आपने VIDYA-NEER CLASSES को ज्वाइन किया है या ज्वाइन करोगे, कोई आने वाले ज्वाइन भी करेंगे अब, ठीक है। ये लोग आपका साथ तब तक नहीं छोड़ेंगे जब तक आपको सक्सेस नहीं मिलेगी। जय हिंद, जय भारत।